चात्रों आजम कक्षा दस्मी में विज्ञान विशय में अध्याय आठ जिसका नाम है जीव जनन कैसे करते हैं भागे इसके बारे में पढ़ेंगे अब अपने चारों और विविन प्रकार के जीवों को देखते हैं और उनकी संख्या भी देखते हैं कभी आपको ऐसा नहीं कि आपको अपने महले पढ़त में ऊचापाद आपको एक ही आम का पेड़ देखे ऐसा नहीं एक ही मनुस्या दिखे ऐसा नहीं इसे takes a आपने देखा था यह कोशिका होती है कोशिका के अंदर एक क्या होता है यह कोशिका की बाहरी परत है यह कोशिका यह बाहरी आवरण है और इसके अंदर यह पाया जाता है केंद्रक और केंद्रक के अंदर कुछ धागे नुमा रशना पाई जाती है इनको हम बोलते हैं गुण सूत्र या इसको इंग्लिश में बोलते हैं क्रोमो सॉम यही यह सभी जीवों में हैं चाहे पेड़ पोदे हों चाहे जन्तु हों चाहे मनुस्यों सभी में कोशिका पाई जाती है और यह गुण सूत्र पाई जाते हैं यह जो कुण सूत्र है इन पर ही अनुवांशिक पधार्थ पाए जाते हैं अनुवांशिक पधार्थ जो एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में इस्थानांतारित होते हैं यह पधार्थ तो यह जो गुण सूत्र हैं यह वास्तों में बने रहते हैं दी आक्सी राइबो न्यूकिलियक अमले यह जो इसमें जो डीने है यह क्या करता है अपने अपने को दियुगुणित करता है बिल्कुल अपने ही समान डुप्लिकेट एक प्रतीक्रती बनाता है जैसे आप फोटो कॉपी कर वाते हैं ना फोटो कोपी में क्या आता है कि वल्कुल वैसे ही आता है जैसे मूल कॉपी में तो यह DNA अपने ही समान प्रतिकर्ति बनाता है और इस प्रकार यह double हो जाते हैं और कोशिक यह भी दो भागों में बढ़ जाती है तो इस प्रकार यह दो युगमख बन जाते हैं जो कि विभिन किरियाओं में भाग लेते हैं जानन किरियाओं में बाग लेते हैं अच्छा कभी कभी बिविन्नेताएं भी होती हैं क्या होती हैं बिविन्नेताएं भी होती हैं तो बिविन्नेताओं में क्या होता है कि हम देखते हैं कि जैसे एक विशेश प्रकार के बैक्टीरिया हैं वो बैक्टीरिया यदि थंडे पानी में रहते हैं सीतो जोशन्य भाग में रहते हैं और कभी कभी मालो चानक से ग्लोबल жить आ जाए या वहां पर गर्मी आ जाए तो कुछ बैक्टेरिया उस गर्म एंपोच बैक्टेरिया मर जाएंगे और कुछ बैक्टेरिया गर्म पानी में भी क्या रहेंगे जीवित तो उनमें एक प्रकार की क्या आ जाती हैं विभिन्नताएं आ जाती हैं यहां देखेंगे तो उनको उसमें विभिन्नताएं तो विभिन्नताओं का होना भी जरूरी है आप देखते हैं विप्रीत परिस्तितियों में कुछ जीव मर जाते हैं और कुछ तो जीवों में बेभिन्नताएं का भी होना बहुत जरूरी है जिससे कि वो समुदा है वो समिस्ती जीवित रह सके तो ये सब उनमें प्रतिरोधक शमता विक्सित हो जाती है जैसे आप देखते हैं कि हम मच्छड मार दवाई है हिट से कुछ मच्छडों को मारते हैं तो सभी मच्छड नहीं मरते हैं कुछ उसमें से जीवित रहते हैं कुछ मर जाते हैं सभी पर उनका प्रभाव समान नहीं पड़ता तो उनमें उस जो हमने छिड़काव किया है उस व आप हम परेंगे एकल जीवों में एकल मतलब एक कोशिका से बना हुआ है वो भी अपनी जनसंख्या बढ़ाते हैं अपना समुदाय बढ़ाते हैं तो एकल जीवों में अपने ही समान जीव उत्पन्र करते हैं तो उसकी एक विधी है विखंडन इस विखंडन को हम दो भागों में बार सकते हैं, द्वी खंडन, द्वी खंडन और बहु खंडन, द्वी खंडन में एक जीप दो भागों में बटेगा, इसका सबसे अच्छा उधारण है द्वी खंडन का अमीबा हम यहाँ पढ़ेंगे अमीबा में द्वी खंडन नामी से समझ में आ रहा है एक कोशी का कितने भागों में बढ़ गई है दो भागों में देखिए आप मालो यह अमीबा है जिसका कोई आकार निश्चित नहीं होता है यह इसका केंदरक है और इस प्रकार हम देखते हैं कि अमीबा कैसे दो भागों में बट जाता है यह अलंगे प्रश्णन की विदियां है कौनसे प्रश्णन की अलंगे इसमें एक ही जीव इसे अपने ही समान दूसरे जीव उत्पन हो जाते हैं यह अधिकतर एक कोश्य की जीवों में होता है देखिए क्या होता है इसमें जो केंद्रक होता है यह इसमें जो गुनसूत्र होते हैं यह दो भागों में बट जाते हैं जब यह दो भागों में बट जाता है केंद्रक त इस प्रकार केंद्रग धीरे धीरे आप देखेंगे दो भागों में बढ़ता है और एक कोशिका में भी एक इस प्रकार की एक खांच बन जाती है ये और अंत में इस प्रकार ये थोड़ा और गहरा होता जाएगा इस प्रकार दो अमीवा प्राप्त हो जाते हैं और दोनों में एक ये और एक ये तो ये जो दोनों हैं ये कहलाते हैं संतती अमीवा ये दोनों कहलाते हैं संतती और ये कहलाता है जनक तो इस प्रकार हम देखते हैं कि किस प्रकार कैंद्रक्न गुण सूत्रों की संख्या का दिव गुड़न होता है और इस प्रकार ये संतती अमीवा दो बन जाते हैं तो यहां पर दो अमीवा बने इसलिए उसको क्या बोलेंगे द्वी खंडन अगला हम पढ़ेंगे बहु खंडन ये दूसरे उसमें भी होता है दूसरे उधारन भी है इसके बहुत सारे अब हम पढ़ेंगे बहु खंडन के बारे में पढ़ेंगे आशा नाम से लग रहा है कि बहुत सारे एक साथ बहुत सारे जीव कुस्पन होंगे बहु खंडन अब एक जैसे इसका एक उधारन है आपने देखा हुआ ना मलेरिया परजीवी इसके कारण मलेरिया रोग होता है ना मलेरिया परजीवी मलेरिया परजीवी का नाम है प्लाजमोडियम प्लाजमोडियम में क्या होता है कि एक कोशिका के अंदर जो कैंद्रक था यह कैंद्रक कई भागों में बट जाता है आप देखिए इस प्रकार और इसके चारों और एक बहुत मोटी पर्त बन जाती है यह देखिए तेंद्रक का क्या हो गया है बहु खंडन जब उच्चित परिस्तितियां रहती हैं तो यह इस प्रकार यह फट जाते हैं यह जो अंदर क्या यह है जो बहु खंडन है यह फट जाते हैं और यह बाहर निकल जाते हैं और जितने बाहर निकलते हैं उनसे संतती कोशिकाएं बन जाती है यह सारे बाहर निकलेंगे तो इस्क्रिया को हम बोलते हैं बहु खंडन यह वलेरिया परजी भी प्लाज बोडियम में होता है यह सब है अलेंगे जनन की विधियां इसके बाद हम पढ़ेंगे पुनुरूद भवन पुनुरूद भवन अब यह पुनुरूद भवन क्या है इसमें भी नए जीव का निर्मान होता है जो बहु कोश्की जीव है बहु कोश्की जो सरल रचना वाले बहु कोश्की सरल रचना वाले जीव है तो इसमें क्या होता है कि शरीर का कोई हिस्सा तूट जाता है अलग हो जाता है तो उसके उतक धीरे धीरे विक्सित हो कर एक कोई भी खंड एक नए जीव का क्या कर लेते हैं निर्मान करते हैं पर ये उच्छ जिनकी रचना जटिल है उनमें नहीं होगा जैसे आप सोचो कि आपकी एक उंगली कट गई है और फिर से वापस वो उंगली बन जाए पूरी तो वो ऐसे हां थोड़ा सा हिसा कट जाता है तो उतक विक्सित होकर उसको पूर्ण कर लेते हैं लेकिन पूरा ही हाथ कट गया है और आप सोचें कि वो नया हाथ बन जाए तो ये ही मुश्किल है सरल रचना वाले जैसे आपने कभी देखा है चिपकिली में चिपकिली की पूछ वाला हिस्सा कभी-कभी कट जाता है तो वो पुनुरूत भवन की किरिया के द्वारा वैसे ही जुड़ जाता है तो इस प्रकार यह है एक प्लेन एरिया प्लेन एरिया में आप देखिए चित् तो इस प्रकास तरल कोश की जीवों में ये पुनरूद भवन की किरिया होती है इसको पुनर जनन भी कह सकते हैं कभी-कभी एक इसका उधारन है हाइड्रा हाइड्रा में भी ये पुनरूद भवन की अलेंगिक जनन है ये प्रकार का पुनरूद भवन की किरिया होती है तो इसमें क्या होता है शरीर की कोशिकाएं क्या होती है जो तूट फूट गई है जो उनकी पुनाय मरम्मत हो जाती है अब हम पढ़ेंगे एक मुकुलन विदी है ये भी पुनरूद भवन या पुनूर जनन के अंतरगात आती है तो इसका एक सबसे अच्छा उधारन है तो इस्ट भी है हाइड्रा आप देखेंगे किस प्रकार हाइड्रा में मुकुलन के रिया होती है बहुत है तो उसके शारी में अ coverage बनता है मुकुल बनता है जो थोड़ा सा व्रधी कर लेता है परिपक हो जाता है और अपने जनक पौधे से क्या हो जाता है अलग हो जाता है आप देखिए यह एक हाइडरा है कि इसमें ऐसे पांच टेंटिकल्स या इसपरशकाएं पाई जाती है तो यह हाइडरा और यह एक आधार से यह एक आधार से लगे हुए रहते हैं उसमें यह टेंटिकल्स या संस इसपरशक पाए जाते हैं दीरे दीरे इसके शरीर पर एक ऐसा उभार सा बनता है क्या बनता है और दीरे दीरे देखेंगे यह उभार दीरे दीरे लिए अ भड़ा हो जाता है यह उभार देखिए यह उभार हुआ दीरे दीरे यह उभार क्या हो गया बड़ा हो गया आप यहां देखेंगे यह उभार दीरे दीरे अपने जनक से क्या हो गया अलग हो गया और एक नया है एक नया है बन गया है यह उभार एक सीलेंट टा जगत का ईजीव है तो यहां पर यह मुकल बना मुकल दीरे दीरे व्रद्धी करता गया और दीरे से इस अपने जनत जीव से क्या हो गया अलग हो गया तो ये विधी का लाती है मुकुलन ये भी अलेंगिक जनन की एक विधी है अब हम पढ़ेंगे पौधो में अलेंगिक जनन पौधो में अलेंगिक जनन अलेंगिक जनन जिसमें एक जीव के द्वारा ही नए जीव की उटपती हो नाती है आपने देखा होगा कि माली लोग या मनुस्त लोग पेड़ पौधों के विविन भागों को कलम बोलते हैं या फिर अधब लगाना इस प्रकार पौधी के किसी हिस्से को काटकर उसको रोब देते हैं मिट्टी में और नया पोधा निखसेत करते हैं तो इस विदी को हम क्या बलता है काइक मतलब शरीर कोई भाग को लेकर जिसमें तली जरूर हो तो उसको लेते हैं और उसको मिटी में अलग से रो मतले हैं या दो से अधिक विविन्य जातियों के पौधे भी जैसे आम की विविन्य जातियों उनको भी आपस में मिलाकर नहीं जाती उत्पन्न करते हैं तो पौधों के विविन्य भागों से नभीन पौधे उत्पन्न करते हैं इसे हम क्या बलते हैं काइक प्रवंदन ताइक प्रवंदन से क्या होता है कि मालो किसी पौधे में बीच कम लग रहे हैं तो इसमें क्या होगा पुष पॉर्फल कम समय में लगेंगे और दूसरा गुण यह होगा कि सभी पौधे अनुवांशीक रूप से अपने क्या होंगे जनक के समान उत्पन होंगे तो जैसे आपने देखा है चमेली में आप गुलाब में भी कलम काटते हैं यह देखते हैं आप कलम लगाते हैं दाब लगाना लेरिंग बोलते हैं इसको इस प्रकार यह विधिया है जो की उद्दान में बगीचे में माली लोग उद्पन कर सकते हैं आपने कभी देखा होगा ब्रायो फिलम का एक पौधा होता है तो उसकी जो पत्तियां होती है उसकी जो पत्तिया होती है उसमें ऐसे गड़े टाइप के पाए जाते हैं यह एक ब्रायो फिलम की पत्ति है पत्ति से ही दूसरा पौधा बन जाता है इसकी पत्तियां जो है यहां पर जो गड़े हैं यहां पर धीरे-धीरे कलिकाएं बनने लगती हैं और इस प्रकार यह आप देख रहे हो ना यह जो गड़े हैं इस प्रकार और धीरे धीरे यह बड़ी हो जाती है और यह मिट्टी में गिर जाती है मिट्टी में गिरना और वही से नया ब्रायो फिलम का पौधा बन जाता है तो यह भी एक प्रकार का अलेंगिक प्रज्णन है उसके बाद हम देखेंगे उतक संबर्धन आपने कहीं देखा है आप कभी कहीं घूमने गए हैं बगीचे में या किसी के घरों में आप देखते हो बड़े-बड़े बरगत की पेड़ को कितनी जगह चाहिए तो बड़े पौधों को बिल्कुल वैसा ही छोटा रूप बना देते हैं तो इसको हम बोलते हैं उतक संब इसमें क्या होता है कि पौधे के जैसे कोई वर्धी भाग है पौधे का कोई वर्धी भाग है जहां से यह कोशिकाएं ब्रधी करती हैं तो वहां से हम कोशिकाओं या उतकों के समू को क्या करते हैं अलग कर लेते हैं और इनको क्रतिम पोशक माध्यम क्रतिम पोशक माध्य घोल में रख देते हैं तिए जो कोशिका है हैं ये वरधी कर लेती हैं और एक छोटा सा समूर बनाती है और जिस उस स्थोटे समूर को हम क्या बोलते हैं कैलस क्या बोलते हैं कैलस को एक दूसरे हार्मोंस वाले घोल में हम क्या करते हैं रख देते हैं और वो छोटा सा पोधा बन जाता है बड़ा फिर उसको हम क्या करते हैं उसको मिट्टे है हार्मोंस की घोल में रखते हैं और उसको फिर बाद में को मिट्टी में रोप देते हैं इस प्रकार एक नया छो ईतक संमर्धन का उपयोग हम क्या करते हैं? सजावती पौद्धों के रूप में करते हैं. घर में लोग सजाते हैं बड़े-बड़े उसको तो यह कहलाता है उतक संमर्धन. अधिकतर इसमें पूछते हैं कैलस क्या है? अलेंगिक जनन की पौधों में एक विज़ी और है जो की फपून बगारा में पाई जाती है इसमें जैसे इसका एक उधारन दीजिया राईजू पस्ट राईजू पस्ट एक प्रकार का ये फपून है तो इसमें क्या होता है इसमें एक जाल नुमा तंतु एक जाल बनाते हैं और उस वहाँ पर बीजाणू धानिया पाई जाती हैं क्या पाई जाती है बीजाणू धानिया ये और इस बीजाणू धानी के अंदर बीजाणू पाई जाते हैं ये बीजाणू अनुकूल परिश्थितियों में क्या होता है कि ये जो बीजाणू धानिया ये फट जाती है और ये जो बीजाणू है ये फ्ल जाते हैं और इस प्रकार दूसरे बीजाणू …ो से एक नया जीवत्पन हो जाता है तो इस विधी को बोलते हैं विजानू समासंग विधी इसका एक अच्छा उधारण है राइजो पर्स इसके बाद हम इसका पार्ट दो बात में पढ़ेंगे धन्नवाद